हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की video में हम आपको बताएँगे belt wale blouse को किस तरीके से जोड़ा जाता है। इसकी cutting की video मैंने काफ़ी टाइम पहले चैनल पर डाली हुई है, आप मेरे चैनल पर जा कर के उस वीडियो को देख सकते हो। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप उसे आसानी से देख लीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमारे ये cutting हुए परत हैं आगे पीछे के। तो ये वाला हिस्सा फ्रेंड्स हमारा आगे का है, ये हमने निशान लगाए हुए हैं प्लेटों के, ये दोनों आगे वाले हिस्से हैं फ्रेंड्स। और ये है इसकी बेल्ट, ये देखिए ये आगे वाले दोनों हिस्सों की बेल्ट है और ये हमारा पीछे वाला हिस्सा है। इसमें हमने डिजाइनर गला बना हुआ, बनाया हुआ है फ्रेंड्स। तो इसकी video भी हमने चैनल पर डाली हुई है, आप मेरे चैनल पर जा कर के डिजाइनर गले की वीडियो देख सकते हो। बहुत आसानी से डिजाइनिंग गला बन करके तैयार हो जाता है। और ये हमने आस्तीन बनाई है, यानी कि बाजू, ये भी हमने डिजाइनर बनाई है और इसकी वीडियो भी मैंने चैनल पर डाली हुई है। आप ये वीडियो भी मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हो। बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन है और बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाती है। तो ये सारी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड हैं, आप इन्हें देख सकते हो आसानी से। तो अभी सबसे पहले फ्रेंड्स हमको क्या करना है, आगे वाले परत में जो ये हमारी प्लेटें हैं, जो निशान लगे हुए हैं, इनमें हमें सिलाई लगानी है। बिल्कुल जैसे इसमें निशान लगे हुए हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल वैसे ही हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। ये नीचे से हमें कपड़ा करीब ये आधे इंच के करीब लेना है, ऊपर से बिल्कुल किनारी पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो दोनों परतों में हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है फ्रेंड्स। और बाकी जो हमारी प्लेटें हैं उनमें हमें आधे पैर की ही सिलाई लगानी है, उनमें हमें ज़्यादा कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं होती है। ये देखिए इनमें हम आधे पैर की ही सिलाई लगा लेंगे। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हम सारी प्लेटों में सिलाई लगा करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने प्लेटों में सिलाई लगा ली है। ये देखिए फ्रेंड्स फिनिशिंग के साथ कितने अच्छे तरीके से हमारी प्लेटों में सिलाई लग करके तैयार हो गई है। तो हमने दोनों परत में सिलाई लगा करके तैयार कर ली है। तो अभी हम बेल्ट को जोड़ना स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम बेल्ट को जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम बेल्ट को रखेंगे और यहाँ पर हमारी बेल्ट ये बड़ी बैठ रही है फ्रेंड्स। तो वो इसलिए है क्योंकि हमने परत में जो ये प्लेटें डाली हैं तो उससे हमारी बेल्ट जो है वो बड़ी बैठती है। तो इससे हमें क्या करना, सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा है हमारी बेल्ट उसको हमें cutting करके निकाल देना है बाद में। पहले हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है और बाद में जो भी एक्स्ट्रा हमारी बेल्ट होगी उसे हम cutting करके निकाल देंगे। तो दोनों हिस्सों को हमें अच्छे से सेट करते रहना है और इसमें सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरीके से।
सिलाई लगाने के बाद अब हम देखते हैं हमारी बेल्ट कितनी बड़ी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इतनी बड़ी हमारी बेल्ट बची है, इसको हम कट करके अलग निकाल देंगे। जितना हमने प्लेटों में सिलाई लगाई है, इतनी ही हमारी बेल्ट ज़्यादा बैठी है। आप चाहो तो इसके बेल्ट के ऊपर आधे पैर की सिलाई लगा सकते हो फिनिशिंग के लिए। तो इसी तरीके से हम दूसरी वाली बेल्ट को भी जोड़ करके तैयार कर लेते हैं। दोनों बेल्ट हमारी जोड़ करके तैयार हो गई है फ्रेंड्स, ये देखिए। तो अब हम आई हुक वाली पट्टी को जोड़ लेते हैं। इसकी कटिंग मैंने पहले से ही कर ली थी, ये देखिए। तो इसकी चौड़ाई करीब फ्रेंड्स होनी चाहिए तीन से साढ़े तीन इंच। इसको इस तरीके से हमें डबल मोड़ना है। तो ये हम हुक वाली पट्टी को जोड़ रहे हैं, इसे हम डबल ही जोड़ते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इसको डबल जोड़ना है और इसे, इसको एक पैर की सिलाई लगा देनी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और अब हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से ये जो हमारा अंदर को जो भी मार्जिन है उसे हम इसी में मिला करके ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से इसमें सिलाई लगा देनी है। तो सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम इसे अंदर को फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो सिलाई लगाने से इसमें बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है, आसानी से अंदर को फोल्ड हो जाता है। तो अब इसके ऊपर हम एक मोटी सिलाई चला देंगे, यानी कि कच्ची सिलाई जो बोलते हैं। तो ऊपर से एक सिलाई लगा दी है मैंने। तो जब हम इसमें तुरपाई करेंगे तो इसे हम आसानी से निकाल देंगे सिलाई को, इसीलिए हम इसमें मोटी सिलाई लगाते हैं। अब हम आई वाली पट्टी को जोड़ना स्टार्ट करेंगे। इसे हम उल्टी तरफ से जोड़ेंगे और इसको हम डबल नहीं करेंगे। आप इसे डबल भी जोड़ सकते हो फ्रेंड्स, मैंने इसे एक हेरा ही जोड़ा है। अब इसको हम डबल करेंगे। ये देखिए सीधी तरफ को इसे रखना है और इसे एक बार इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसे सेट कर लीजिए पहले अच्छे तरीके से और इसे फिर एक बार और फोल्ड कर लीजिए। बस ये जो हमारी सिलाई आ रही है फ्रेंड्स, इसी के ऊपर इसे फोल्ड करना है, सेट करना है, आपको ये ध्यान रखना है। और अब इसके ऊपर हम एक बारीक सी सिलाई लगा देंगे, आधे पैर की सिलाई लगा लेनी है अब हमें। ये देखिए बस कपड़े को इस तरीके से इसे पट्टी को सेट करना है और इसके ऊपर हम बारीक सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई मैंने लगा दी है, ये देखिए फ्रेंड्स। और अब हम इसे अच्छे तरीके से सेट करके देखेंगे तो ये हमारी जो प्लेटें हैं बिल्कुल बराबर बैठी हैं और ये जो हमारी बेल्ट है, बेल्ट भी हमारी बिल्कुल आमने सामने आई है, बिल्कुल ऊंची नीची बिल्कुल भी नहीं है। तो अब ये जो हमारा पीछे वाला जो परत है, इसमें जो हमारे निशान लगे हैं प्लेटों के पीछे वाले परत में, इसमें सिलाई लगा लेते हैं हम।
इसमें भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है। नीचे से कपड़ा करीब आधे इंच से भी ज़्यादा होना चाहिए और ऊपर को बिल्कुल किनारे पर। और आप निशान लगा करके सिलाई लगा लीजिए, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। इसी तरीके से दूसरी वाली प्लेट में भी हम सिलाई लगा करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमारी सिलाई लग करके तैयार हो गई है फ्रेंड्स, ये देखिए। तो अब हमें ये जो हमारे आगे वाला जो पर्त है फ्रेंड्स, इसके गले में हम पाइपिंग जोड़ना स्टार्ट करेंगे। तो पीछे वाला पर्त तो जो था हमारा, उसमें हमारा डिजाइनिंग गला था, तो उसमें हमने गला पहले से ही बना हुआ है और तो आगे वाले गले में हमें पाइपिंग लगानी है। तो और ये भी पट्टी मैंने कट करना आपको काफ़ी सारी वीडियो में बताया हुआ है, आप मेरे चैनल पर और वीडियो देख सकते हो किस तरीके से और ये भी पट्टियों को कट किया जाता है और किस तरीके से जोड़ा जाता है, वो सब मैं अपने चैनल पर बताए, बता चुकी हूँ अपनी वीडियोस में। तो बस इसे इस तरीके से हम जोड़ देंगे। एक पैर की सिलाई लगाकर जो भी एक्स्ट्रा हमारी और भी पट्टी है उसको कट करके हम निकाल देंगे। ये देखिए, ये जुड़ चुकी है और अब हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेंगे। ये भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसी में जोड़ देंगे इसको इस तरीके से और इस पर सिलाई लगा लेंगे हम और फिर इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और इस पर तुरपाई कर लेंगे हम। तो बस इस पर हम एक सिलाई लगा करके तैयार कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो और भी पट्टी को कट करना बहुत आसान है। तो यहाँ पर हमने देखिए फ्रेंड्स, ये अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा करके इसकी तुरपाई हमने कर ली है। ये देखिए गला हमारा आगे वाला तैयार हो चुका है। हमने दोनों हिस्सों में इसी तरीके से और भी पट्टी को जोड़ दिया है। तो अभी हमें सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, ये इसकी मुड्ढी जोड़ने से पहले हम पीछे वाले परत में ये नीचे की तरफ से इसको फोल्ड कर लेंगे। अगर किसी को ये जो नीचे से आप फोल्ड करते हो ना तो उसमें आपके अगर झोल आता है तो आप नीचे से इसे पहले फोल्ड कर लीजिएगा, आगे वाले परत में भी और पीछे वाले परत में भी, तो आपके ब्लाउज में कभी भी झोल नहीं आएगा। ये देखिए, ये आपको मैं एक नया तरीका बता देती हूँ। आप इसे पीछे से इस तरीके से पहले फोल्ड कर लीजिए जोड़ने से पहले। तो ब्लाउज को अभी मैंने जोड़ा नहीं है। ये देखिए पीछे वाले परत में मैंने ये पीछे को फोल्ड कर दिया है और नापने के बाद ही आप उसे फोल्ड करिए कितनी आपको लंबाई चाहिए। तो ये देखिए अब आगे वाले परत में भी मैं इसी तरीके से इसको मोड़ मोड़ लूँगी। जब हम तुरपाई करेंगे तो इसको मोटी सिलाई को निकाल देंगे। तो अभी फ्रेंड्स हमें क्या करना है, नीचे की सिलाई हमारी लग चुकी है तो अब हम फिटिंग का नाप ले लेते हैं, फिटिंग का निशान लगा लेते हैं जितनी हमें फिटिंग चाहिए फ्रेंड्स।
तो हमारे पीछे वाले परत में फ्रेंड्स बीस इंच तैयार थी हमारी फिटिंग। ये देखिए तो हमें बीस इंच ही चाहिए, जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है साइडों में हम उसे निकाल देंगे। इस तरीके से नाप लेंगे, बीस इंच हमारी ये चेस्ट है फ्रेंड्स। अब हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर थी फ्रेंड्स हमारी सोलह इंच पीछे के हिस्से में तैयार। ये देखिए इस तरीके से सोलह इंच इसको नाप लेंगे हम और जो भी साइडों में कपड़ा है एक्स्ट्रा उसको हम निकाल देंगे। ये देखिए आपका ढाई इंच एक्स्ट्रा बच रहा है, दो इंच बच रहा है या डेढ़ इंच बच रहा है, आप उसे साइडों में निकाल दीजिए और आपको जितनी कमर चाहिए आप उतना बीच में निशान लगा लीजिए। ये देखिए मेरे निशान लग करके तैयार हो गए हैं। ये देखिए सोलह इंच हमारी कमर है और ये बीस इंच हमारा ऊपर से चेस्ट है। इसी तरीके से हम आगे वाले परत में भी निशान लगाएँगे। ये देखिए तो हमें इसमें दस इंच चाहिए फ्रेंड्स, ये आधा हिस्सा है। तो आपको निशान लगाना है, ये जो आपकी आई हुक वाली जो पट्टी है, ये आई वाली पट्टी को, ये जो होती है हमारी बढ़मा पट्टी, तो इसे छोड़ के निशान लगाना है आपको दस इंच पर। और नीचे से हम साढ़े सात लेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और इस निशान को नीचे तक हम मिला देंगे। तो ये हमारे फिटिंग के निशान लग करके तैयार हो गए हैं, ये देख सकते हो आप। तो अब हम इसके मुड्ढे जोड़ना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, गले भी तैयार हैं हमारे, निशान भी तैयार हैं। तो अब हम इसके मुड्ढे जोड़ लेंगे। मुड्ढे हमने जोड़ लिए हैं, ये देखिए। तो ये जो हमने निशान लगाए हैं, अब हम इस पर सिलाई लगाएँगे। तो ये सिलाई लगाना अब हमारा बहुत ही आसान हो गया है फ्रेंड्स। ये देखिए निशान हमारे लग चुके हैं, इसी के ऊपर हमें अब सिलाई लगा लेनी है। तो बिल्कुल भी हमें कोई परेशानी नहीं होगी, बस इसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। बस आपको ध्यान यही रखना है, निशान के ऊपर ही निशान आने चाहिए। तो आपको एक सिलाई में ही फिटिंग बहुत अच्छे से बैठ जाएगी, आपको बार-बार सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर हम ये निशान पर निशान को रखकर इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। नीचे से भी आपको ध्यान रखना होगा। तो ये हमने सिलाई लगा ली है फ्रेंड्स, ये देख सकते हो आप, बिल्कुल निशान के ऊपर। तो एक ही सिलाई में हमारी फिटिंग एकदम से बढ़िया बैठती है। तो ये देखिए ब्लाउज हमारा लगभग तैयार है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। ये देखिए बस इसमें हमें बाजू जोड़नी है। बाकी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारे ब्लाउज में, ये देख पा रहे होगे आप फ्रेंड्स। तो अब हम इसमें बाजू जोड़ना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए हमारी बाजू है फ्रेंड्स। अब हम इसमें निशान लगाएँगे फ्रेंड्स। तो हमें क्या करना है, ये जो हमारे ब्लाउज के जो मुड्ढे हैं ना फ्रेंड्स, इनको हम इस तरीके से पकड़ेंगे। ये हमारा बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड्स। आपकी बाजू छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी, ना आपके ब्लाउज के मुड्ढे छोटे बड़े बैठेंगे। इसके मुड्ढे को इस तरीके से पकड़ के आप अपनी ये बाजू जो है इनके ऊपर, इनके मुड्ढे पर रखिए इस तरीके से।
ये देखिए, और जहाँ पर ये मुड्ढे बैठ रहे हैं वहाँ पर आप निशान लगा लीजिए। और जितनी आपकी गुलाई है नीचे से बाजू की, आप वहाँ पर निशान लगा करके इस निशान को मिला लीजिए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपकी बाजू छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी। कई बार आप लोग कहते हैं कि हमारी बाजू लूज हो जाती है, तो आप इस तरीके से निशान लगाइएगा और तब आप बाजू को जोड़िए, तो ये छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी। अगर हल्का सा भी फ़र्क बैठ जाता है फ्रेंड्स तो आप उसे खींच लीजिए, थोड़ा सा खींच करके आप उसे जोड़ लीजिए, तो उससे वो बिल्कुल एकदम बराबर बैठेगी। अब हम इसे जोड़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको ध्यान ये रखना है, सिलाई से सिलाई आपको मिलानी है। ये जो आपके ब्लाउज की जो सिलाई है और आपके बाजू की जो सिलाई है, इनको एकदम से आमने सामने मिलाना है और यहाँ पर आपको सिलाई लगानी स्टार्ट कर देनी है। ये देखिए, अच्छे तरीके से पहले दोनों परतों को सेट करना है आपको। ये देखिए, तो मैंने इसे सेट कर दिया है इस तरीके से। अब मैं इसमें गोल सिलाई लगा करके तैयार करूँगी और आपको दिखाऊँगी कि बिल्कुल भी छोटा बड़ा नहीं बैठता है। आपको बस ध्यान यही रखना है, अगर हल्का सा भी आपका फ्रेंड्स कोई सा भी परत छोटा बैठ जाता है तो आप उसको थोड़ा सा खींच लीजिए और जो बड़ा है उसको आप थोड़ा सा लूज छोड़ दीजिए, तो आपके बहुत अच्छे से बराबर बैठ जाएँगे। अगर आप इसी तरीके से निशान लगाएँगे तो बिल्कुल भी इसमें खींचने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि अगर थोड़ा बहुत फ़र्क बैठ जाता है, कई बार क्या होता है कि हम खींच लेते हैं, हमको नहीं पता चल पाता, उससे ये छोटे बड़े कभी-कभी थोड़े बहुत हो जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, मैंने इसे जोड़ दिया है और इसमें बिल्कुल भी कहीं भी छोटा बड़ा परत नहीं बैठा है फ्रेंड्स। ये देखिए, ना ही इसमें झोल आया है, हमारी सिलाई से सिलाई बिल्कुल मिली है। ये देख सकते हो आप कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी बाजू जुड़ चुकी है फ्रेंड्स। ये देख पा रहे होगे फ्रेंड्स आप, ना ही आगे की तरफ इसमें बिल्कुल भी कोई झोल आया है और ना ही इसमें ये पीछे की तरफ आया है। ये देख सकते हो आप। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी बाजू ये जुड़ करके तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो आप ही इसी तरीके से बाजुओं को जोड़िएगा तो आपकी बाजू छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी। तो मैंने और भी बाजू की वीडियो डाली हुई है, आप उन्हें देख सकते हो मेरे चैनल पर जा कर के। ये देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पर हमारा ब्लाउज ये बन करके बिल्कुल तैयार है। बस इसमें हमें आई हुक लगाने हैं। तो ये देखिए पीछे वाला हिस्सा है हमारा, कितना फिनिशिंग से कितना प्यारा सा लग रहा है। तो ब्लाउज हमारी बन करके अब हो गई है बिल्कुल तैयारी। ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। तो आप भी इसी तरीके से बेल्ट वाले ब्लाउज को जोड़ सकते हो फ्रेंड्स। तो कितनी आसानी से हमारा बेल्ट वाला ब्लाउज बन करके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। ये देख सकते हो आप कितना प्यारा, कितना फिनिशिंग के साथ, और डिजाइनर इसका गला है, डिजाइनर इसकी बाजू है। तो आप इस तरीके से बना सकते हो। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बताती हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।